Hello everyone, welcome to evergreen study. तो आज की वीडियो के अंदर हम BA programme 3rd semester history की बुक की यूनिट सेकंड करने वाले हैं sculpture. तो sculpture को हम हिंदी में मूर्तिकला बोलते हैं। तो इस चैप्टर के अंदर हम बेसिकली रीड करने वाले हैं sculpture, मूर्तिकला से रिलेटेड कि किस समय में, कि एंशिएंट टाइम में किस तरह की मूर्तिकला बनाई जाती थी और आज किस तरीके की मूर्तिकला बनाई जाती है, वो सारी चीज़ें हम इसी चैप्टर के अंदर रीड करने वाले हैं। Let's start our video. तो सबसे पहले जो हमारे चैप्टर का नाम है sculpture, स्कल्पचर्स होते क्या हैं ये देखेंगे सबसे पहले। तो sculpture क्या होते हैं, एक ब्रांच होते हैं हमारे विजुअल आर्ट, जो हमारा आर्ट, हमारी कला होती है। बहुत सारे कला होते हैं किसी, किसी ना किसी व्यक्ति में, जैसे पेंटिंग की हो सकती है, टेम्पल वगैरह बनाते हैं, आर्किटेक्चर की हो सकती है। तो उसी के तरीके से क्या होता है, जो sculpture भी आर्ट का एक रूप होता है जो कि थ्री डी डायमेंशन होता है, क्योंकि कोई भी मूर्ति हम बनाते हैं वो थ्री डी ऑब्जेक्ट होता है, हम पूरी हर तरह से देख सकते हैं उन्हें, ठीक है। और जो फिजिकली रिप्रेजेंट करता है, बिल्कुल आमने सामने जो रिप्रेजेंट करता है, उसमें हमें पता चलती है किसी भी जो व्यक्ति की या किसी भी चीज़ की हम कोई भी sculpture मूर्ति बनाते हैं उसमें हम उस व्यक्ति की हाइट पता चलती है, विड्थ पता चलती है और डिप्थ पता चलती है। तो sculpture समझ आ गया, मूर्तिकला क्या होती है, एक विजुअल आर्ट का एक रूप होता है जो कि थ्री डी डायमेंशन होता है और फिजिकली रिप्रेजेंट होता है, जो कि हमें बताती है उसकी हाइट, विड्थ और डिप्थ। ठीक, समझ आ गया इतना। तो स्कल्पचर्स होते हैं, ये एंशिएंट टाइम में क्या होता था, रिलीजन, धर्म से रिलेटेड बातें होती थी। जैसे कि हम हड़प्पा सिविलाइजेशन का आप एग्जाम्पल मैं बता रही हूँ, वो आपको लिख के भी आना है, ठीक है। जैसे हड़प्पा सिविलाइजेशन है, उसमें बहुत सारी बातें हैं वो लिखी गई हैं, लेकिन आज तक हमने उसको रीड नहीं कर पाए। कोई भी हमारे जो आर्कियोलॉजिस्ट हैं उस लैंग्वेज को नहीं रीड कर पाए जो कि हड़प्पा सिविलाइजेशन में होती थी। लेकिन वहाँ पर हमें बहुत सारे स्कल्पचर्स मिले, मूर्ति कला मिली है, उसके मदद से हम पता चल सकता है ना कि ये मूर्ति कला मिली है तो इस चीज़ की पूजा होती थी। तो हमें हड़प्पा सिविलाइजेशन में एक मदर गोडेस की sculpture मिला है, जो कि हम बता सकते हैं कि वहाँ पर मदर गोडेस की पूजा होती थी। तो sculpture हमें बहुत सारी मदद करते हैं, कोई भी रिलीजन से रिलेटेड हमें बात हो गई, कोई भी हमारी पॉलिटिकल, जैसे कुषाण जो किंग्स थे वो अपनी मूर्ति वगैरह बनवाया करते थे, मौर्य अशोक ने अपनी मूर्ति वगैरह बनाई, तो हमें बता रहे हैं कि वहाँ पर पॉलिटिकल किस तरीके से था, रिलीजन धर्म से क्या रिलेटेड, तो सारे हमें sculpture हमें एंशिएंट टाइम की सारी बातें बता देते हैं। समझ आ गया। उसी के तरीके से टाइम बीता चले गया और लोग अपनी अपनी क्या है इंडिविजुअल के अपना sculpture बनवाने लगे, जो बाद में जाके बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो गया। और आज हम नाउ डेज देख सकते हैं तो हम रिलीजन धर्म से रिलेटेड भी हम sculpture बनवा रहे हैं, हमारी मूर्ति वगैरह होते हैं, मंदिर वगैरह में, मॉस्क्यू में अलग अलग मूर्ति होती हैं। तो उसी के तरीके से हमारे यहाँ पर क्या पॉलिटिक रूप से भी होती हैं, जैसे कि हमने महात्मा गांधी की मूर्ति बना दी, हमने नरेंद्र मोदी की मूर्ति बनवा दी, जवाहरलाल नेहरू की में जो मूर्ति बनवा दी। तो इस तरीके से जो आज भी हम देखते हैं रिलीजन और पॉलिटिकल दोनों रूप से हमें sculpture बनवाए जाते हैं और उसके तरीके पहले भी बनवाए जाते थे, ठीक है।
जो स्कल्पचर्स होते हैं कल्चर ट्रैट होते हैं, जो कि टाइम टू टाइम चेंज होते गए। जैसे नियोलिथिक में किस तरीके की sculpture बनाए जाते थे, वहीं आप मिडाइवल अकबर वाले टाइम पीरियड में किस तरीके के sculpture बनाए जाते थे, और आज हम देखें तो sculpture है वो डिफरेंट डिफरेंट बनवाए जाते हैं। तो उसी तरीके से बताया गया कि टाइम बीतता गया sculpture का जो फॉर्म है वो चेंज होता गया, ठीक है। तो ये आपको sculpture पता चल गया कि sculpture होते क्या है बेसिकली। तो आपका जो स्कल्पचर्स होते हैं, जो मूर्तिकला, इन्हें कौन बनाता है? ये शिल्प शास्त्री बनवा बनाते हैं। शिल्प शास्त्री कौन होते हैं पहले वो रीड करेंगे, फिर आपका फर्स्ट टॉपिक स्टार्ट होता है आपका sculpture वाले चैप्टर का, शिल्प शास्त्री नॉर्मिक ट्रेडिशन, वो रीड करेंगे। पहले आपको शिल्प शास्त्री पता होना चाहिए कौन होते हैं, फिर हम रीड करेंगे, ठीक है। जो शिल्प शास्त्री कौन होता है, इसका मतलब होता है साइंस ऑफ शिल्प, जो आर्ट एंड आर्ट, आर्ट से या क्राफ्ट से जो भी काम करता है उसे शिल्प शास्त्री बोला जाता है। तो in it is an ancient umbrella term for numerical Hindu text. जैसे ही हमारे बहुत सारी हिंदू टेक्स्ट है, जैसे हमारी बहुत सारी बुक्स वगैरह है, उसमें हमें बहुत सारी मूर्ति कला से रिलेटेड बातें मिलती है कि उन उस राजा ने इस तरीके की मूर्ति मिली, तो ये हिंदू टेक्स्ट में पता चलता है। उसके बलबूते पे हम बोल सकते हैं कि उस समय में इस राजा ने अपनी मूर्ति बनवाई, उस राजा ने, तो हमें हिंदू टेक्स्ट की मदद से हमें बहुत सारी बातें पता चली हैं कि शिल्प शास्त्री होते थे वो किस तरीके का आर्ट बनाते थे, किस समय में क्राफ्ट किस तरीके से बनाते थे, उस समय में रूल्स क्या थे sculpture बनाने के। तो ये हमें हिंदू टेक्स्ट की मदद से पता चलते हैं कि शिल्प शास्त्री किस तरीके के अपना sculpture बनाते थे। प्रिंसिपल सिद्धांत पता चलते, स्टैंडर्ड पता चलता उस समय में कि किस तरीके की मूर्तिकला बनाते थे। तो ये हिंदू टेक्स्ट के बलबूते पे पता चल पाया, ठीक है। In the context of Hindu temple architecture and the sculpture, Shilp Shastri were manually, जो अपने हाँ एक मैन खुद बनाता था उसको मैनुअली होता है मैन, तो मैन खुद बनाता था, शिल्प शास्त्री खुद बनाते थे ना उनको, जैसे टेंपल वगैरह का कोई भी आर्टिफैक्ट हो गया या फिर कोई भी स्कल्पचर्स हो गया, वो कौन बनाता, खुद मैन बनाता, क्योंकि उस समय में कोई मशीन वगैरह तो नहीं होती थी कि वो मूर्ति बनाए, तो शिल्प शास्त्री बनाते थे। ये हमें हिंदू आइकनोग्राफी से पता चलता है, हमारी टैक्स वगैरह मिले हैं, अब रीड करेंगे जिससे कि आपको और अच्छी तरीके से समझ आएगा, ठीक है। हिंदू टेक्स्ट वगैरह से पता चलता है कि उस समय में sculpture में क्या फिगर यूज होते थे, क्या कंपोजिशन होते थे, क्या प्रिंसिपल थे, क्या मीनिंग थे बनाने के, क्या रूल्स थे, वो सारे कुछ हमें शिल्प शास्त्री जो हिंदू टेक्स्ट से पता चलता है। ये सारे कौन बनाते थे, शिल्प शास्त्री बनाते थे। ये देखते थे रूल्स कैसा होना चाहिए, इस ये वाला मंदिर है मुझे किस तरीके का रूल बनाना है, sculpture मूर्ति बनाना, ये सारे हमारे शिल्प शास्त्री ही करते थे। तो समझ आएगा शिल्प शास्त्री किसे बोलते हैं। अब हमारा जो फर्स्ट टॉपिक है शिल्प शास्त्री नॉर्मल ट्रेडिशन, वो रीड करेंगे, ठीक है।
एंड एंटायर टेक्सचुअल ट्रेडिशन, जो हमारी कोई भी मूर्ति कला है वो हमें टेक्स्ट, हमारी हिंदू टेक्स्ट से पता चलती है ना। जैसे जो शिल्प शास्त्री होते हैं या वस्तु शास्त्री, जो वस्तु कला होती थी उसके जो शास्त्री होते वो बनाते थे, वो हमें किससे पता चली है? टेक्सचुअल, जो हमारी बुक्स वगैरह लिखी गई थी उस समय में, उनसे पता चलता है। जो उस समय में क्या रूल्स थे, रेगुलेशन थे sculpture से रिलेटेड, वो सारी बातें पता चली है। तो जैसे कि उस समय में किस तरीके की पेंट, किस तरह की sculpture बनाए जा रहे थे, हमें पौराणिक ट्रेडिशन जो बुक्स वगैरह होती थी उनमें पता चलता है। जैसे कि कोई भी बुक है हमारी विष्णु भगवान से रिलेटेड कि विष्णु के दस दस अवतार की sculpture बनाए जा रहे हैं, तो विष्णु वगैरह की बुक्स में लिखी जाएँगी। वहीं शिव से रिलेटेड कोई भी मूर्ति बनाई जा रही है तो वो उसमें विष्णु वगैरह के विष्णु पुराण होते हैं, उनकी बुक्स वगैरह में लिखी जाती थी, ठीक है। उस समय में जो मिथ थे फैमिली से रिलेटेड, जो भी रिलेशनशिप होते थे कोई भी भगवान से रिलेटेड, वो बनाए जाते थे। उनके अवतार वगैरह की मूर्ति वगैरह बनाई जाती थी और नंदी गण ये सारी मूर्ति वगैरह बनाई जाती थी। ये हमें किससे पता चला है? हमें टैक्स से पता चला कि उस समय में कोई टैक्स वगैरह लिखाए जा रहे थे और शिल्प शास्त्री वो मूर्ति बनाते थे और हमारे हिंदू ब्राह्मण वगैरह होते थे वो सारी बुक्स वगैरह में लिख लिया करते थे। उसे में पता चला कि मूर्ति उस समय में किस तरीके की बनाई जाती थी। इसे बोलते शिल्प शास्त्री नॉर्मी ट्रेडिशन, कि उस समय में किस तरीके का चलन था, शिल्प शास्त्री किस तरीके की इमेज बनाते थे। ये हमें किसकी मदद से पता चला है? हमें हिंदू टेक्स्ट की वजह से पता चला है कि वहाँ पर जो पौराणिक ट्रेडिशन होते हैं, टेक्स्ट वगैरह होते हैं, विष्णु से रिलेटेड, शिव से रिलेटेड वगैरह मूर्ति वगैरह बनाए जाते हैं, ठीक है। ये सारी बातें पता चलता है। लाइक the other Shastri text, जो अलग अलग शास्त्र होते हैं हमारे, उनसे भी हमें पता चलता है कि कौन सी sculpture बनाया जा रहा है, कौन सी बिल्डिंग, वो सारे हमें बुक से हमारे शास्त्र होते हैं ना, अलग अलग शास्त्र होते हैं, उनसे पता चलता है। तो उस समय में क्या होता था ये सारी बातें पता चलती है। उस समय में क्या आइकन यूज़ होते थे, क्या क्या मटेरियल यूज़ होते थे, वो सारे हमें टैक्स से, हिंदू टैक्स से पता चलता है। तो शिल्प शास्त्री पता चला क्या होता है और नॉर्मी ट्रेडिशन क्या होता है, जो उस समय में क्या चलन था, वो सारे हमें बुक से पता चलता है। तो आप कंफ्यूज मत होना, शिल्प शास्त्री नॉर्मी ट्रेडिशन क्या है, हमें तो sculpture वाला चैप्टर पढ़ना था, टेक्स्ट वाले क्यों पढ़ रही, बिल्कुल कंफ्यूजन नहीं होना है। जो स्कल्पचर्स होते थे उस समय में प्रचलन में थे, वो सारे हमें टेक्स्ट वगैरह में मौजूद मिलते हैं। ये रीड करना है। sculpture वाला आपका जो सेकंड टॉपिक है उसमें रीड करेंगे, ठीक है। जो आपका फर्स्ट टॉपिक है पहले उसको रीड करते हैं अच्छी तरीके, ठीक है। तो उस समय में क्या मेजरमेंट यूज होता था, क्या प्रपोर्शन में कोई चीज़ स्टोन लेना है, ये सारी चीज़ें कौन क्या कहलाती है, ये आइकनोमीटर बोला जाता है उसको। उसमें हमारे रूल्स वगैरह भी होते हैं कि मुझे कोई मूर्ति बनानी है, इसमें मुझे क्या कौन सा कौन सा आइकन लेना, मुझे इसमें स्टोन लेना है, इसमें मुझे क्ले लेनी है, वो सारी क्या बताने आइकनोमीटर बताता है, वो रूल्स बताता है हमें, ठीक है।
Iconography literally mean the study of icon, जो अलग अलग आइकन्स होते हैं मैं उसकी स्टडी करूँगी तो उसे आइकनोग्राफी बोला जाता है। जैसे कोई मैं sculpture बना रही हूँ उसमें बहुत सारे आइकन्स लगने वाले हैं तो उसको आइकनोमीटर बोला जाता है, वो रूल्स वगैरह देखे जाएंगे। और आइकनोग्राफी किसे बोला जाता है, मैं उसकी स्टडी कर रही हूँ उसको क्या बोला जाता है, आइकनोग्राफी बोला जाता है। तो उसमें क्या होगा, जैसे मैं इसके आइडेंटिफिकेशन करूंगी, अच्छा ये मूर्ति बनाई गई है, ठीक है, डिस्क्रिप्शंस, इंटरप्रिटेशन, ये सारे क्या होती है आइकनोग्राफी के अंदर होता है। समझ आ गया कि शिल्प शास्त्र नॉर्मे ट्रेडिशन क्या होता है। दी इंफॉर्मेशन, जो इंफॉर्मेशन होते हैं रिलीजन जो टेक्स्ट होते हैं जैसे सामत, अगमास, तंत्रास, ये सारे कुछ पुराणिक हैं जैसे कि अग्नि पुराण हो गई, वायु पुराण हो गए, इनमें हमें बातें पता चलती है ना कि उस समय में किस किस तरीके के sculptures बनाए जाते थे, वो सारी हमें शास्त्र वगैरह से पता चलते हैं, पुराण से पता चलते हैं, जैसे अग्नि पुराण हो गया, वायु पुराण हो गया, ठीक है। मोस्ट इंपॉर्टेंट, जो एक मोस्ट इंपॉर्टेंट टेक्स्ट है आइकनोग्राफी, जिसका नाम क्या है, उपमा पुराण है, उसमें हमें बहुत सारी बातें पता चलती है आइकनोग्राफी से रिलेटेड। कॉल द, क्या नाम है उसका, विष्णु धर्मोत्तरा पुराना। तो उसमें हमें बहुत सारी बातें पता चलती है कि किस तरीके के आइकन यूज होते थे sculpture से रिलेटेड, जो कि हमें कश्मीर में मिला है, जो कि कब लिखा गया था, somewhere during the late seventeen century के अंदर लिखा गया था। तो सारी बातें हमें पता चलती है sculpture से रिलेटेड, ठीक है। कश्मीर में हमें ये कंपोज मिला है, ठीक है। दी टैक्स गिव्स, जे हमें टैक्स है बहुत सारे डिटेल्स देते हैं, कलर कि उसमें हमें कलर, क्योंकि आइकन जो हमें कोई भी आइकन है, जैसे कि हमारे कंप्यूटर में बहुत सारे आइकन होते हैं, हमें बहुत सारी बातें पता चलती हैं ना उनसे, तो उसी तरीके से जो हमारे स्कल्पचर्स होते थे उनमें क्या आइकन यूज़ होते हैं, कौन सा कलर यूज़ करना है, कौन सी मूर्ति वगैरह बना रही है, सारे कुछ आइकन्स होते हैं, ठीक है। तो ये हमें बहुत सारी बातें पता चलती हैं। सिमिलरली ये नॉर्थ इंडिया में बनाए गए और फिर बाद में नॉर्थ से साउथ इंडिया में कंटिन्यू कंपोज होते गए, फिर मिडाइवल पीरियड में बनाए गए और नाउ आज भी हम बना रहे sculpture, ठीक है। तो समझ आ गया कि शिल्प शास्त्र नॉर्मल ट्रेडिशन क्या होता है। एक बुक्स वगैरह से सिंपली हमें बेसिकली आएगा क्वेश्चन, शिल्प शास्त्री नॉर्मल ट्रेडिशन क्या होता है। आपको सबसे पहले शिल्प शास्त्री कौन होते हैं ये आपको डिफाइन कर देना है। देन आपको नॉर्मल ट्रेडिशन क्या होता है, जो बुक्स वगैरह में कंपोज किया गया कि किस तरीके के sculpture बनाए जाते हैं, पुराण हिंदू टेक्स्ट में पता चला है, विष्णु वगैरह की बुक से रिलेटेड कि विष्णु भगवान के भी बनाए जाते थे, ये सारी आपको लिख देना अच्छी तरीके से, ठीक है। अब क्लासिज्म नरेटिव एंड sculpture, तो हमारे किस तरीके के जो sculpture बनाए जाते थे कि वो हमें पूरी कहानी बता देते थे किसी, जैसे बौद्ध धर्म से रिलेटेड है, भगवान गौतम बुद्ध है, उनकी सारी स्टोरी बता देते थे, वो होते हैं हमारे क्लासिज्म, नरेट करें ना, पूरी नरेट, एक स्टोरी नरेट करें, बता रहे हैं, वो sculpture बनाए जा रहे थे। ये होता है हमारे क्लासिज्म नरेटिव एंड sculpture, ठीक है। ये वाला टॉपिक इजी तरीके से समझ आ जाएगा ये तो आपको, ठीक है।
फ्री स्टैंडिंग sculpture, जो फ्री स्टैंडिंग sculpture होते थे, एक लोकल जो मूर्ति होती है ना, वो बनाई गई थी, एक मर्चेंट ने बनाई थी, कोनिका ने, थर्ड सेंचुरी ऑनवर्ड। तो उन्होंने थर्ड सेंचुरी में क्या बनाया था, एक sculpture बनाया था मणिभद्रा यकाशा ने, मतलब एक मूर्ति बनाई थी। किसने बनाई थी? कोनाकी ने बनाई थी, कोनाका ने बनाया था। कोनाका एक मर्चेंट है, व्यापारी, उसने बनाई थी। मणिभद्रा यकाशा एक मूर्ति बनाई थी, उन्होंने थर्ड सेंचुरी में बताई थी। और जो कि मैं क्या बता रहा है वो मूर्ति है, वो क्या बता रहा है उस समय में इंस्क्रिप्शन वगैरह में पता चलता है कि वो क्या बताता है, वो मूर्ति मतलब नरेट करे ना स्टोरी, वो बताता है कि वो क्या थी, जो लोकल मूर्ति थी, जो कि उस समय उस जो शहर होते थे, सिटी गेट्स होते थे, ऑर्चार्ड्स होते थे, ट्रीज और वाटर की गार्डियन थी, देखभाल करने वाली थी। तो हमें इस तरीके की स्टोरी मिलती है जो कि हमें sculpture बताते हैं। इसे नॉर्मी, इसको हमें नरेटिव बोलते हैं। नरेट करें ना उस समय हमें मतलब एक प्रचलन था, ये मूर्ति हमें क्या डिनोट कर रही है, क्या क्या बता रही है, वो होता है नरेट करना, जो कि हमारे एक मर्चेंट ने बनाई थी थर्ड सेंचुरी एडी के अंदर, ठीक है। तो इस तरीके की बनाई जा रही थी, ठीक है। तो उस समय में क्या होता है, जैसे मौर्य टाइम पीरियड था, मौर्यन टाइम पीरियड में ये थोड़ी बहुत तो फैली, लेकिन इतने बड़े तादाद में नहीं फैली। लेकिन पोस्ट मौर्य, मौर्य जो हमारा मौर्य जो हमारा एम्पायर था वो डिक्लाइन हुआ, तो ये तेज़ी से फैलती हमें दिखाई दी नरेटिव, जो कि हमें नरेट करी थी वो स्टोरी वाइज, वो इमेज, जैसे एक गौतम बुद्ध है, गौतम बुद्ध का जन्म कैसे हुआ, मरण कैसे हुआ, वो सारी हमें स्टोरी बता रही हैं। आप रीड करोगे अभी तो आपको अच्छी तरीके से समझ आएगी, इसको नरेट बोला जाता है, ठीक है। The period between second century BC, तो सेकेंड सेंचुरी बीसी से लेकर थर्ड सेंचुरी एडी, तो उस समय में क्या है, बहुत सारी जो sculpture बनाए जा रहे थे, जैसे जैसे हमारे बोध गया, कौशाम्बी, सांची, अलग अलग जगह पर बनाए जा रहे थे, रॉक कट करके भी sculpture वगैरह बनाए जा रहे थे। गौतम बुद्ध से रिलेटेड हो गए, बुद्ध और जैन धर्म से रिलेटेड जो टैक्स वो हमारी क्या है sculpture बना रहे थे। जो sculpture क्या डिनोट कर रहे थे, हमें उनकी कहानी बता रहे थे, जैन धर्म से रिलेटेड या बौद्ध धर्म से, और अलग अलग जगह बनाई जा रही थी, ठीक है। ये जो स्कल्पचर्स होते थे ये हमें क्या है, बहुत सारी बातें बताते थे, जैसे कि गौतम बुद्ध का जन्म कैसे हुआ, मरण कैसे, ये सारी चीज़ें हमें बताते थे, ठीक है। सर्वाइवल एग्जाम्पल एक अर्लीस्ट जो बहुत पहले हमें मिला गया था नरेटिव आर्ट है, comes for Barhat near Satna in Madhya Pradesh, मतलब मध्य प्रदेश के अंदर पाया है, जो कि हमें नरेटिव आर्ट डिनोट कर रहा है कि कहानी बता रहा है गौतम बुद्ध से रिलेटेड। तो उस समय में भी हमें मिली, मिली है, ठीक है। तो वो हमें मध्य प्रदेश में मिली है, जो पहले मिली थी, बहुत पहले मिली थी। तो वो सारी बातें हमें क्या बता रही है, नरेट कर रही है गौतम बुद्ध से रिलेटेड या फिर जैन धर्म से रिलेटेड हो गई, ठीक है।
Only the great railing or the Vedika running around the stupa and the gateway of Torans construct on all four cardinal point survive from the site now. Sanchi is a better preserved monumental. तो अब क्या बता रहे हैं कि जो सांची स्तूप है, सांची स्तूप पता है ना, एक स्तूप है, ठीक है, बेसिकली गौतम बुद्ध होते हैं ना, उसका जो क्या होता है स्तूप होते हैं, बेसिकली एक डोम स्ट्रक्चर होता है, ऐसे एक डोम स्ट्रक्चर होता है। यहाँ पर क्या रख दिया जाता है, जैसे गौतम बुद्ध है, उनका कुछ ना कुछ जो पार्ट होता है, जैसे नेल है, नेल यहाँ पर रखा और यहाँ पर क्या बना दिया, स्तूप बना दिया, तो ये स्तूप होता था। तो सांची स्तूप एक ऐसा हमें मिला है आज जो कि हमें गौतम बुद्ध के ये क्वेश्चन हमारा आपका सांची स्तूप के ऊपर आएगा, तो आपको याद कर लेना। जो सांची स्तूप है ये आपको क्या बता रहे हैं, नरेटिव बुद्धिस्ट आर्ट बता रहे हैं कि बौद्ध धर्म से रिलेटेड कहानी बता रहे हैं, ठीक है। सांची, ठीक है, आज बहुत अच्छी हालात में मिले, बहुत सारे मिले हैं, लेकिन उनकी जो हालात है वो इतनी अच्छी नहीं है कि मैं पूरी स्टोरी है वो टेल कर सके। लेकिन जो सांची स्तूप है ये अच्छी तरीके से मतलब एक प्रिजर्व्ड है, वो हमें बहुत सारी बातें बताते हैं sculpture मूर्ति से। आपको पता है ना मूर्ति से हम कोई स्टोरी बनाना कितना डिफिकल्ट होता है, लेकिन सांची स्तूप में वो बनाया गया है गौतम बुद्ध से रिलेटेड, जो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट होता था उस समय में, ठीक है। तो वो जो स्तूप होते थे, जो वेदिका वेदिका या तोरण, जो एंट्रेंस गेट है, उसमें भी जो sculptures वगैरह बनाए गए हैं, तो वो कब बनाए गए थे, 50 बीसी से लेकर 150 बी एडी तक, एडी के अंदर बनाए गए थे। तो गौतम बुद्ध से रिलेटेड बनाए जाते थे कि लोग किस तरीके की आशा रखते थे उनके जीवन से रिलेटेड, वो सारी बातें पता चलती हैं। उसकी तरीके से जो वो सांची स्तूप है ये किसने बनवाया था, हमें पता उस समय में जो मर्चेंट होते थे, व्यापारी होते थे, या फिर ट्रेडर्स होते थे, हाउस होल्डर्स होते थे, क्राफ्टमैन होते थे, गिल्ड्स होते थे, क्वीन होती थी, मिनिस्टर होते थे, नन होते थे, मोंक होते थे, वो क्या देते थे, डोनेशन देते थे। और डोनेशन उन्होंने दे दिया, फिर जो वो होते होंगे मूर्ति कला होंगे, जो sculpture वगैरह बनाते होंगे, वो क्या बनाते थे, मूर्ति स्तूप बना दिया और उनमें sculpture वगैरह बना दिए, तो ये बनाया करते थे, ठीक है। तो ये को ये आपको लिख देना सांची स्तूप है वो किस तरीके से बनाया गया, बहुत सारे लोगों ने डोनेशन दिया और फिर बनाया गया, जैसे वेदिका बनाई गई, तोरण दीवार बनाए गए, स्तूप कम्प्लीटली बनाया गया, ठीक है। और फिर बुद्ध से रिलेटेड जो पैटी होते हैं उनकी मूर्ति वगैरह होती है, वो सारी चीज़ें बनाई गई उसके अंदर, ठीक है। जो अर्ली स्तूप होते थे ये हार्ड स्टोन पे बनाए जाते थे बाय the earlier. तो उन्होंने बोला जो अर्ली स्तूप और the first example of sculpture in hard stone while the earlier tradition, तो जो पहला ट्रेडिशन होता था बनाने का, जो मूर्ति वगैरह बनाते थे वो वुड पे बनाते थे या इवोरी होता था, जो हाथी दांत होते ना इन पे बनाए जाते थे sculpture. लेकिन टाइम बीता गया, लोग क्या है स्टोन वगैरह पे कार्विंग कर कर sculpture बनाने लगे। पहले किस पे बनाते थे, वुड वगैरह पे बनाया जाता था, लेकिन बाद में किस पे बनाने लगे, स्टोन वगैरह पे बनाने लगे। तो ये सांची स्तूप का ही रीड करें, हम को किसी और का नहीं रीड करें। आपका क्वेश्चन सांची स्तूप पे है और आपकी बुक के अंदर भी सांची स्तूप है, तो आपको सांची स्तूप का ही रीड कर रहे हैं हम ये।
कि जो स्कल्पचर्स हैं वो वुड पे भी बनाए गए हैं, हाथी दांत पे भी बनाए गए हैं, उसके साथ ही स्टोन वगैरह पे बाद में बनाने लगे, ठीक है। In the narrative the main character of story is generally place in the centre of panel. तो जो स्टोरी होती थी वो बनाई जाती थी ह्यूमन फिगर से रिलेटेड सारी जो स्टोरी है बनाई गई है, ठीक है। Carving the Buddha is represent by his symbol by its throne a Bodh Gaya tree. तो वो क्या बोल रहे हैं कि पहले जो हमने देखा कि सांची स्तूप में क्या क्या बनाया गया, उसके तरीके से बता रहे हैं कि पहले जो मूर्ति कला होती थी उसमें जैसे बुद्ध से रिलेटेड है ना सांची के अंदर, लेकिन पहले क्या होता था जो जो गौतम बुद्ध को ना ऐसे नहीं बनाया जाता, मूर्ति वगैरह बनाकर ह्यूमन फिगर में उसको पूजा नहीं की जाती थी। वो किस तरीके से पूजा की जाती थी गौतम बुद्ध की, पहले उसको जैसे कोई बोध गया उसमें एक चक्कर बना दिया, चक्कर की पूजा करेंगे। पहले गौतम बुद्ध की मूर्ति नहीं बनाई जाती थी, बाद में ये डेवलप हुआ, ठीक है। A large number of carving Sanchi, जो सांची स्तूप में बहुत ज़्यादा कार्विंग मूर्ति कला की गई है, ठीक है। जैसे गौतम बुद्ध से जन्म कब हुआ, उन्होंने किस कहाँ पर इनलाइटमेंट ली, कहाँ पर उनको ज्ञान की प्राप्ति हुई, उनका फर्स्ट उपदेश कहाँ पर दिया गया, ये सारे एक अच्छी तरीके से स्टोरी बनाई गई है सांची स्तूप के अंदर, कहाँ किस प्रकार से उनकी डेथ हुई, ये सारी चीज़ें उनको अच्छी तरीके से डिनोट कर रखी हैं, ठीक है। वन ऑल्सो फाइंड एपिसोड, एक जातक जो उनकी जन्म से रिलेटेड जो कहानियाँ होती है वो भी बनाई गई है सांची स्तूप से रिलेट, सांची स्तूप के अंदर। उसके तरीके से और क्या बनाई गई है, वहाँ पर जो बुद्ध थे उन्होंने किस प्रकार से जो जो मिरेकल जादूगर रहस्यमयी जो स्टोरी होते हैं वो भी बनाई गई है जा स्तूप के अंदर। जैसे कि उन्होंने बताया है कि क्या है, जो गौतम बुद्ध है ना उन्होंने नील जाना जना रिवर एक रिवर है, वहाँ पर उन्होंने क्या करा था, उस पानी के ऊपर चल दिए गए थे। तो ऐसे एक जो जादूगर वाली जो स्टोरी है ना वो भी बनाई गई है वहाँ पर सांची स्तूप के अंदर, ठीक है। और किस प्रकार से वो बातें करते हैं जो कश्यप ब्राह्मण से, तो इस तरीके की एक मिरेकल जो स्टोरीज होती है ना वो भी बनाई गई है, ठीक है। The art of Sanchi is important for study of narrative device, one of the most important invention of the country narrative. तो इस प्रकार से जैसे कि सांची के अंदर तो था ही, उसके तरीके से आगे जाके भी डेवलप हो गया नरेटिव कि नरेट करना, हमें कोई स्टोरी है वो हमें नरेट करनी है, बता देनी है लोगों को। जैसे कि हम इमेज देख के नहीं बता देते ये होगा ये होगा, तो उस तरीके से बाद में जाके लोग भी अब क्या है नरेट करने लगे थे स्टोरी को, ठीक है। तो उन्होंने क्या बोला है कि एक स्टोरी बताई गई है कि किस प्रकार से, आपको पता है ना गौतम बुद्ध की स्टोरी है कि किस प्रकार से उन्होंने अपना एक राजशाही जो परिवार उसको छोड़ दिया था और वो एक इनलाइटमेंट के लिए अपना घर बार तो छोड़ दिया था उन्होंने, घोड़े वगैरह एक पहले अपना महल छोड़ दिया था, वो उस तरीके की स्टोरी है हमारी सांची स्तूप में मिलती है। तो वो बोल रहे हैं कि उनको थ्री फोर टाइम्स है ना एक ही फिगर को डिनोट किया गया है और उसमें एक स्टोरी बना दी गई है। वो स्टोरी क्या है कि किस प्रकार से जो गौतम बुद्ध है अपना ईस्ट जो गेटवे, अपना जो ईस्ट गेटवे से बाहर निकलते हैं और उसके पीछे जो उसका घोड़ा होता है उसको वापस चला जाता है महल के अंदर और वो सारा कुछ छोड़ देते हैं और वो फुटप्रिंट होते हैं वहाँ पर छोड़ देते हैं, अपने निशान वगैरह छोड़ देते हैं और फिर वो मेडिटेशन करते हैं बोध गया ट्री के नीचे, फिर वो लोगों को सारनाथ में जाके उपदेश देते हैं। वो सारी स्टोरी है क्या सारनाथ जो सांची स्तूप में बनाई गई है। Without the umbrella being laid back to, फिर वो अपना घोड़ा उसका पैलेस के अंदर चले जाता। तो इस तरीके की स्टोरी हमारी सांची स्तूप के अंदर बनाई गई है, ठीक है। तो ये बोला गया जो सांची स्तूप है ना, ये इसके अंदर जो स्टोरी बनाई गई इतनी रियल नहीं है, लेकिन क्या रिजेंबल है कि हमें पता है कि गौतम बुद्ध ने अपना घर छोड़ा था, उनका पैलेस था, तो थोड़ा बहुत रिसेंबल कर रहे हैं, लेकिन ये सच्चाई पर आधारित नहीं है, ठीक है। और सांची स्तूप के अंदर क्या है, कोई भी हमें वाटर से रिलेटेड कोई भी सीन दिखाना पड़ता था, एक्वेटिक एनिमल्स को ही डिनोट करना पड़ता था, तो हम क्या कर देते थे वो कि वो हॉरिजेंटली वेव बना देते थे ऐसे, तो इस तरीके से वाटर बॉडीज़ को दिखा देते थे वो, ठीक है। और जैसे लीव्स, जैसे ट्री वगैरह दिखाना होता था तो लार्ज लीव्स बना दिया करते थे, फ्रूट को डिनोट करना होता था एंड विद शॉर्ट ट्रंक बना दिया जाता, तो इस तरीके की बना दिया जाता था, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें हमें सांची स्तूप के अंदर दिखाई देती हैं। तो ये आपका नरेटिव वगैरह था और आपका नोमी ट्रेडिशन हमने शिल्प शास्त्र रीड करा वो था। तो अब आपका ये दो क्वेश्चन आपका फर्स्ट टॉपिक कंप्लीटली कवर होता है। नेक्स्ट टॉपिक हम सेकंड टॉपिक करेंगे अपनी वीडियो में। तो आपका शॉर्ट नोट इस क्वेश्चन ये ऐसा आ सकते हैं कि शिल्प शास्त्री ट्रेडिशन के ऊपर लिखो, तो आपको सबसे पहले शिल्प शास्त्री क्या होता है वो लिख देना है और किस प्रकार से जो ट्रेडिशन है वो फैलता है टैक्स वगैरह में पता चलता है, वो सारी बातें आपको लिख देनी है इसके अंदर। तो ये शॉर्ट आंसर ही आएगा, लॉन्ग क्वेश्चन नहीं आ सकता इस इस टॉपिक से रिलेटेड। और सेकंड क्वेश्चन आपका आ सकता है narrative art of Sanchi Stupa. Sanchi Stupa के अंदर क्या क्या नरेटिव आर्ट हमें दिखाई देते हैं, गौतम बुद्ध से रिलेटेड, जैन धर्म से रिलेटेड, उनकी स्टोरी किस तरीके से थी, इतनी रियल नहीं लगती, तो ये सारी बातें आपको लिख देनी है, ठीक है। तो ये हमारा टॉपिक कंप्लीटली कवर होता है। तो यदि आपको इस टॉपिक से रिलेटेड कोई भी नोट्स चाहिए तो आप मेरे टेलीग्राम चैनल से जुड़ सकते हो, लिंक है डिस्क्रिप्शन में है। Thank you for watching.